दोस्तों, क्या आपको भी गर्मी के मौसम में aalo parmal की मसाले वाली सूखी सब्जी खाना पसंद है? तो आज की वीडियो आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति आपका स्वागत करती हूँ मेरी इस Jyoti ki rasoi में। आज हम अपनी रसोई में बनाने जा रहे हैं बिल्कुल शादी पार्टियों में बनने वाली aalo parmal की मसाले वाली सूखी सब्जी। दोस्तों, ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और आप इस सब्जी को दाल चावल के साथ या चपाती के साथ किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत इजी है। तो चलिए हम अपनी झटपट सी मसाले वाली aalo parmal ki sabji बनाना शुरू करते हैं। लेकिन फ्रेंड, इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, इस सूखी aalo parmal की मसाले वाली सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग आधे किलो देसी परमल लिए हैं। इस तरीके से दो हिस्सों में कट करना है और फिर बीच में से भी कट कर देना है। आपको इसी तरीके से अपने सारे जो परमल है वो कट कर लेने हैं। दोस्तों, आपको परमल खरीदते समय हमेशा नोटिस करना चाहिए कि जो आपका परमल हो वो थोड़े गोल साइज़ में ही हो। ये देसी परमल होते हैं और इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी होती है। और आप अपनी सब्जी में डालने के लिए आलू भी कट करके तैयार कर लें। अब मैंने अपनी सब्जी में डालने के लिए यहाँ पर दो टमाटर कट कर लिए हैं और कुटे हुए थोड़ी सी अदरक ली है और ली है थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब हम अपनी सब्जी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख के उसे अच्छे से गर्म कर लिया है। जब हमारी कढ़ाई गर्म हो जाए तब हम इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे और उसे भी अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच बराबर अजवाइन और सारी अपनी कटी हुई परमल यहाँ पर डालकर उसे अच्छे से फ्राई करेंगे। आप पलटे की मदद से चलाते हुए अपने परमल को अच्छे से भुनें और जैसे ही आपका जो परमल है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। परमल निकालने के बाद हम फिर से उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल गर्म होने के बाद ही हम इसमें अपने सारे कटे हुए आलू ऐड कर देंगे और इस आलू को भी हम हल्का सा फ्राई करेंगे। हम अपने आलूओं को भी पलटे की मदद से चलाते हुए इसे हल्का गोल्डन ब्राउन करेंगे और जैसे ही हमारे आलू गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब हम इसे भी कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ पर अपने आलू और परमल दोनों अच्छे से फ्राई करके रख लिए हैं। अब हम फिर से उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। तेल गरम होने के बाद ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा और जैसे ही हमारा जीरा तड़कने लगेगा तब हम इसमें ऐड करेंगे दो साबुत लाल मिर्च, दो ही तेज पत्ता डालेंगे। इसे हल्का सा भुनेंगे और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे कुटे हुए अदरक। इसको भी हम हल्का सा लाल करेंगे और साथ ही ऐड करेंगे यहाँ पर हम अपने सारे मसाले।
हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच ही डालेंगे हम धनिया पाउडर। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम लाल मिर्च ऐड करेंगे और साथ ही ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन सारे मसालों को हम पलटे की मदद से चलाते हुए अच्छे से भुनेंगे। इन सारे मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपने बारीक कटे हुए टमाटर और साथ ही डालेंगे यहाँ पर हम हल्दी पाउडर। इनको भी इन मसालों में अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। दोस्तों, सावन के मौसम में हमारे घर में लहसुन प्याज नहीं खाए जाते, इसलिए मैं यहाँ पर लहसुन और प्याज नहीं ऐड कर रही हूँ। आप अगर चाहें तो आप अपनी aalo parmal ki sabji में लहसुन और प्याज भी ऐड कर सकते हैं, उससे आपकी सब्जी का स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा। अपने मसालों को थोड़ी देर भुनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपने सारे फ्राई करे हुए आलू। अपने सारे आलू मसालों में डालने के बाद हम इसे पलटे की मदद से चलाते हुए अपने मसालों में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढककर थोड़ी देर पकाएंगे। थोड़ी देर बाद ही आप देख सकते हैं कि हमारे मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है और हमारा आलू जो है वो भी पक के तैयार हो चुका है। और इस स्टेज पर हम ऐड कर देंगे अपने सारे फ्राई करे हुए परमल और अपने परमल को भी अच्छे से चलाते हुए इन मसाले और आलू में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भी ढककर दो से तीन मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर बाद हम अपने ढक्कन को हटाएंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा आलू और परमल दोनों ही अच्छे से पक चुका है। अब यहाँ पर हम ऐड कर देंगे इसमें थोड़ा सा पानी। आपको पानी बहुत ही थोड़ी मात्रा में डालना है, जिससे कि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से फूल जाएं और इन सब्जी में अच्छे से मिक्स भी हो जाए। पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाइए और ढककर इसे थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ दीजिए। थोड़ी देर बाद हम अपने ढक्कन को हटाएंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी जो सब्जी है वो बनके तैयार हो चुकी है। जब हमारी सब्जी बनके तैयार हो जाए तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। दोस्तों, मैंने ये सब्जी बिना लहसुन और प्याज के बनाई है। आप इसमें आधा चम्मच चाट मसाला ऐड करते हैं तो आपकी सब्जी का स्वाद और भी दुगुना हो जाएगा। चाट मसाला डालने के बाद आप एक पलटे की मदद से इस चाट मसाले को भी इस सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए और दो से तीन मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए पका लीजिए। बस अब झटपट से बनकर रेडी है ये बिना लहसुन के आलू और परमल की मसालेदार टेस्टी सब्जी। दोस्तों, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। यकीन मानिए, आप इसे अगर एक बार बना लेंगे तो आप इसे बार-बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो फ्रेंड, एक बार आप मेरे बताए हुए तरीके से इस मसाले वाली aalo parmal ki sabji को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको आज का ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।